स्किल्ड Data Entry प्रोफेशनल्स की काफ़ी डिमांड है, नहीं? जहां देखो वहां Data Entry प्रोफेशनल्स नीडेड के जॉब पोस्ट दिख रहे हैं और इसीलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ये video जो आपको दिखाएगा Data Entry Operator बनने का पाथ। इस फील्ड में मुझे भी बहुत इंटरेस्ट है भैया, और मेरे कुछ सवाल भी हैं, मैं पूछ सकता हूँ? हाँ बिल्कुल, पूछो ना। तो पहला सवाल ये है भैया कि ये Data Entry Operators एग्जैक्टली करते क्या हैं? इस सवाल का जवाब मैं भी तुम्हें दे सकता हूँ, पर बेहतर होगा मैं तुम्हें मिलवाऊँ अपने खास दोस्त ज्ञानचंद जी से। इन्हें इस फील्ड का काफ़ी ज्ञान है। ज्ञानचंद जी नमस्ते। नमस्ते भैया। दरअसल हम ये जानना चाहते थे कि आपके जैसे Data Entry Operator एग्जैक्टली करते क्या है, पर आप तो काफ़ी बिजी दिख रहे हैं। बिजी तो नहीं है, फोकस्ड कह लीजिए। और देखिए, एक Data Entry Operator को प्रोजेक्ट, कंपनी या क्लाइंट्स की इंफॉर्मेशन डेटा सॉफ्टवेयर्स की मदद से कंप्यूटर डेटाबेसेस में एक्यूरेटली एंटर करनी होती है। इसके लिए डेटा एक्यूरेसी बहुत ज़रूरी है। एक एक मिनट ज्ञानचंद जी, एक मिनट। ये डेटाबेसेस, सॉफ्टवेयर्स कुछ समझ में नहीं आया। परेशान मत हो, हम तुम्हें सीधे शब्दों में समझाते हैं। तो किसी भी तरह के डेटा को कंप्यूटर में फीड करना Data Entry कहलाता है। अब इसके लिए अलग-अलग तरह के सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं, एम एस एक्सेल, टैली वगैरह। हाँ, टैली का नाम तो हमने सुना है, पर ये Data Entry Operator करता क्या है? Data Entry Operator की अलग-अलग तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, जैसे डेटा को सॉर्ट और कंपाइल करना, डेटा में इनकरेक्ट या इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन ढूंढना, डेटा को स्पेसिफिक फॉर्मेट्स में टाइप करना जैसे स्प्रेडशीट्स या डेटाबेसेस, डुप्लीकेट डेटा को डिलीट करना, डेटा को अपडेट और मर्ज करना। बाप रे, ये सारा काम आप अकेले खुद करते हैं? नहीं नहीं, हमारी कंपनी में तीन तरह के Data Entry Operators हैं और हम अक्सर आपस में कोलैबोरेट करते हैं। पहला Data Entry clerk, ये रूटीन टास्क हैंडल करते हैं, जैसे कि डेटा को कंप्यूटर सिस्टम्स और डेटाबेस में एंटर और अपडेट करना। दूसरा ट्रांसक्रिप्ट Data Entry Operator, ये ऑपरेटर्स कंपनी के ऑडियो और वीडियो फाइल्स को ट्रांसक्राइब करते हैं। और तीसरा Data Entry कीयर, इनका काम होता है फिजिकल फाइल्स की इंफॉर्मेशन को स्कैन करके कंप्यूटर सिस्टम्स में फीड करना। ज्ञानचंद जी माफ़ कीजिएगा, पर ये थोड़ा बोरिंग काम नहीं है? दूसरों को बोरिंग लग सकता है, पर हमें तो नंबर्स और डेटा से बहुत प्यार है। नंबर से तो हमें भी बहुत प्यार है ज्ञानचंद जी, पर इस काम में और भी तो skills लगती होंगी। बिल्कुल सही कहा। Data Entry Job के लिए कुछ टेक्निकल और कुछ सॉफ्ट skills दोनों की ही ज़रूरत होती है, जैसे कि डेटा प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर की knowledge, high typing speed, English की अच्छी पकड़, ट्रांसक्रिप्शन skills, डेटा को रिसर्च और प्रोसेस करने की ability, outstanding time management skills, attention to detail और एबिलिटी टू मल्टीटास्क। इसके लिए तो बहुत हाई फाई qualifications की ज़रूरत पड़ती होगी।
मैंने तो सिर्फ ट्वेल्थ ही पास करी है। घबराओ नहीं, Data Entry Jobs की एंट्री qualifications मिनिमम है। ज़्यादातर कंपनीज ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स और डिप्लोमा होल्डर्स को एक्सेप्ट करती है। लेकिन अगर आपने Data Entry सॉफ्टवेयर का कोर्स किया है तो जॉब मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कुछ ऐसी कंपनीज भी है जो बैचलर्स डिग्री को प्रेफर करती है, पर ये काफ़ी रेयर है। ये तो बहुत बढ़िया न्यूज़ है। पर क्या इस जॉब की डिमांड हर इंडस्ट्री में है? नहीं, हमने सुना था कि ऐसी जॉब्स लेनी चाहिए जिसका स्कोप मार्केट में अच्छा हो। तुमने सही सुना है दोस्त। अगर इस फील्ड की बात की जाए तो जहाँ डेटा वहाँ Data Entry Operators की ज़रूरत, यानी कि लगभग सभी कंपनीज को Data Entry Operators की ज़रूरत है। IT, finance, banking, medicine, government agencies, हर इंडस्ट्री हमेशा स्किल्ड Data Entry Operators की खोज में रहती है। और मुझे ये भी पूछना था कि इस अरे पूछो पूछो, शर्माओ मत। एक्चुअली मेरा अगला सवाल सैलरी के बारे में था। अरे ये तो बहुत वैलिड सवाल है। इसका जवाब देंगे मेरे एक और दोस्त सच्चा सिंह जी, जिन्होंने अपनी कंपनी में काफ़ी Data Entry Operators को हायर भी किया है। सच्चा सिंह जी, क्या आप हमारे कैंडिडेट को Data Entry Operators की सैलरी के बारे में कुछ बता सकते हैं? जी बिल्कुल बता सकते हैं, और जो बताएंगे सच बताएंगे, सच के सिवा कुछ नहीं बताएंगे। Data Entry Operators दस हज़ार रुपये से पच्चीस हज़ार रुपये महीना कमा सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन their experience. अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया है। अच्छा, इस जॉब में ग्रोथ कैसे होती है? इस जॉब में तो ग्रोथ ही ग्रोथ है। As a data entry operator इस फील्ड में शुरुआत करने के बाद आप कंपनी में Data Entry clerk या डेटा मैनेजर भी बन सकते हैं। जैसे जैसे आप फील्ड में आगे बढ़ेंगे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ती जाएंगी, जैसे कि अलग अलग डेटाबेस सिस्टम्स हैंडल करना, डेटा कलेक्टिंग और एंट्री के नए टूल्स, सॉफ्टवेयर्स, प्रोसीजर्स और पॉलिसीज़ पर काम करना, Data Entry Operators की टीम को लीड करना, उनके काम की क्वालिटी चेक करना, ये सब आपकी जिम्मेदारी होगी। And depending on the company and industry, data manager की सैलरी इकतालीस हज़ार रुपये से छियासठ हज़ार रुपये महीने की रेंज में होती है। भैया आपने तो दिल खुश कर दिया। अच्छा एक बात बताइए, ये जॉब पाने के लिए क्या करना होगा? नहीं मतलब Data Entry के जॉब्स कहाँ ढूंढ सकते हैं? Indeed पर। यहाँ आपको तीन हज़ार से भी ज़्यादा Data Entry Job ओपनिंग्स मिलेगी। आप Indeed ऐप डाउनलोड करके अपनी प्रेफर्ड कंपनी, इंडस्ट्री और लोकेशन के हिसाब से Data Entry Job सर्च कर सकते हैं। अच्छा भैया, हम इस रोल में घर से भी काम कर सकते हैं? देखो, कई बार डेटा बहुत सेंसिटिव नेचर का होता है, इसलिए ज़्यादातर कंपनीज प्रेफर करती है कि आप ऑफिस से ही काम करें। पर इस फील्ड में आपको रिमोट वर्किंग या वर्क फ्रॉम होम ऑप्शन भी मिल सकता है। इनफैक्ट Indeed पर पार्ट टाइम या फ्रीलांस अपॉर्चुनिटीज़ भी ढूंढ सकते हैं। ये फ्रेशर्स या स्टूडेंट्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। ये सुन के तो मेरे फ्रेंड्स खुश हो जाएंगे।
अब वैसे हमारी थोड़ी दोस्ती हो ही गई है तो ये सवाल भी पूछ ही लेते हैं कि इंटरव्यू में किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे? नहीं, थोड़ा एडवांस में बता देंगे तो हम तैयारी अच्छी कर लेंगे। इस पोजीशन के लिए रिक्रूटर्स दो मेन चीज़ों को देखते हैं, आपकी टाइपिंग स्पीड और आपकी Data Entry सॉफ्टवेयर में एफिशिएंसी। कुछ जनरल क्वेश्चंस के अलावा ज़्यादातर सवाल इन्हीं दो चीज़ों के अराउंड पूछे जाएंगे, जैसे why do you want to start your career as a data entry operator, what office software programs are you comfortable using, what is your typing speed, how do you handle a large amount of work with a steep deadline. और हमने एक video भी बनाया है जिसमें आपको डिटेल में data entry job interview questions और आंसर्स मिलेंगे, उसे ज़रूर देखना। थैंक यू भैया, मैं कोर्स करने के बाद ना Data Entry Operator की जॉब के लिए ज़रूर अप्लाई करूंगा और इन सब सवालों की तैयारी भी करके जाऊंगा। तो दोस्तों, ये था ब्लूप्रिंट एक Data Entry Operator बनने का। इस video में दी गई जानकारी को यूज़ करके आप इस फील्ड में अपना पहला कदम ले सकते हैं और आगे जाके अपनी पहली नौकरी भी ढूंढ सकते हैं। अगर आज का ये video आपको पसंद आया हो तो video को like और चैनल को subscribe कीजिए। कमेंट सेक्शन में हमें ये भी ज़रूर बताइए कि आप कौन-कौन से करियर्स पर video देखना पसंद करेंगे।